आप सभी लोग सवागत है आपके अपने यूटूब चैनल डीजे सब पर आज का यूडियो क्लाश 12 के मैथमेटिक्स बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्ण्ट है क्योंकि इसमें मुलों सीखेंगे दिगरी ठीक है यह दो चीजे हम लोग निकालना सीखेंगे इसमें अच्छे से और कई क्वेशन्स के प्रेक्टिस के तुब हम लोग इस चीजे को सीखेंगे और एंड डिगरी को फाइंड आट करना है ठीक है कोटी तथा घात इसमें लोग बोलते हैं कोटी तथा घात ठीक है आपको दो नंबर में देखी यहां पर यहां पर जो होता है आपको घात हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग कोटी तता गाद्शों को फाइंड आट करना होता है देखिए द्यांसे इंग्लिस वर्ट जो होता है थो ज्यादा बेटर होता है मुझे लगता है कि इंग्लिस बहुत ही इजी है और गडित को पढ़ना सबसी एजी है इंग्लिस लेंगुज मे तो देखिए यहां पर order and कोटी के बारे में बात कर रहे थे तो यहां पर बताया गया था कि देखिए जब भी अगर आपको order के बारे में पूछा जाए तो the highest derivative of a differential equation या कोई भी differential equation दिया गया है तो जो उसका highest derivative होता था वही उसका order होता था ठीक है तो लेकिन जो degree होती है the power of the highest derivative वह जो होता है वह उसकी degree हो जाती है तो उचतम जो क्या होता है वही उसका क्या होता है कोटी हो जाता है तता उचतम आउकलच की जो घात होती है वही जो होता है उस equation का degree हो जाता है तो यहां पर देखिए हमनों कुछ questions के थरूप practice करेंगे अपना यहां पर जैसे यहा परेला आपका प्रशन है d y बटे में dx ठीक है प्लस xy is equal to cos x ठीक है इसमें आपको क्या करना है find out करना है यहां पर आपको इसमें इसकी degree भी और कोटी भी तो इसमें लोग कैसे निकालेंगे देखिए यहां पर आपको जो दिया गया है तो अगर देखा जाए तो इसका यह पर लिखा गया highest derivative तो highest derivative देख रहे है कि यह करना डिफ्रेंशिया हुआ है और इसका पर आपको धेखकी फेरिशेटी का बेंटेख देखा जारे तो यह कितना है एक है तो यहां पर आपको हो जायेगा घात आपके तो यहां पर जो इसका घात होगा और इसकी कोटी हो जाएगा यानि कोटी और घात दोनों ही एक होगा देखिए इसका पुरा आपका घात भी एक मिला हो इसका जो आडर है वो भी एक है तो आडर जो हो गया इसका ठीक है और इसका जो डिगरी हो गया वो दोनों ही जो होगा एक हो जाएगा ठीक है क्योंकि इसमें देखिए कोई बड़ा सवाल नहीं है आप इसली इसको कर सकते हैं बढ़ते हैं हम लोग दूसरे महत्रबुट प्रश्णों के सीरीज में हम लोग अपने दूसरे इंपॉइंट के तरफ हम लोग इसको आफ कर दिया जा नहीं तो हम लोग अपने मोबाइल को नहीं तो कालिंग आ जाएगा तो आप लोग डिश्टर्बै्स हो जाएंगे देखिए हम लोग का जो दूसरा प्रश्ण है दूसरे प्रश्ण हम लोग ने सामिल किया हुआ है d3 d3 y बटे में d3 dawn the whole square ठीक है plus d2 y बटे में dxsql ठीक है फ्ल scrambled xy equal 2-0 हो गया अब देख gir ए जो question आ आपका लिखा गया question ॉक को फिर से पढ़ दे रहा ह कुछ d3 y बटे में dxqद यहीं तीन बहर डिरिविटिव किया गया मैं यहां पो इसका square लिखा गया इसका order of degree क्या होगा आपका तो देख रहे हैं कि आपको जो ली पताना था इसमें अगर आपसे order पूछे तो क्या था the highest derivative तो highest derivative अगर देखा जाए तो देखिए तीन बार differentiate हुआ है यह दो बार differentiate हुआ है है तो आपका जो highest derivative हो जाएगा वो कितना हो जाएगा थ्री वो जाएगा इसका मतलब आपको order मिल गया order मिल गया order कितना है 3 हो गया अब बात करने हैं हम लोग किसके degree कि में किसकी degree कितनी है तो इसका डिगरी देखा जाए है तो देखिए वो भी जली आप निकाल सकते हैं और तो 3 हो गया लेकिन यहाँ पर एक हाईएष डेरिविट्वेट्व का पाउर जो रहेगा तो यहाँ पर हाईएष डिखा जाए दो हाईएष डिरिवेट्व और इसका टू है n नहीं आपका टू लगा वै तो यहां पर डिग्री स्की की हो जाएगी प्रसंड की टू हो जाएगी तो जो डिप्रेंशेस्म आथ के डीक्यू वाइ warning एज़ की का less B110 मुटस मुस्कार पलस यहां पर और नीजटीन प्लिस इकला दनेगा म्लोग कुछ और मातरबु पशनों को तो तीसरा जी सम्हें का वा कुछ क्वेस्टन्स हो गया डी स्क्वाइर य बटे में डी एक्स स्क्वाइर इस इक्वाइर इस इक्वाइर तो यहाँ पर देखिए आपको रूट में बात दिया गया है ठीक है न और यहाँ पावर आपका 4 है ठीक है और यहाँ पर जब आप करेंगे तो y plus dy बटे में dx का holy square आप देखिए यह जो question number 3 है यह important है क्योंकि इसमें देखिए अब आपको थोड़ा सा ध्याम देना होगा यहाँ पर देखिए जब भी कभी भी अगर कोई differential equation में अगर root लगा हुआ रहे है करड़ी लगा हुआ रहे है या क्यों की रूप में लिखा रहे है किसी भी घात की रूप में लिखा रहे है तो पहला काम तो देखिए हमें यह जो करड़ी वगरा चीज़ है जो external चीज़ है हटाना है इसे पहले हटा देंगे हम लोग किसी भी आवकल समिकर के कोटी तथागात को बता सकते हैं यह order or degree को इसके हम लोग इसली बता सकते हैं तो पहला काम देख रहे है कि यहाँ पर देखिए power यहाँ पर देखिए आपका 4 है तो हम लोग यहाँ पर पहले क्या करेंगे यहां पर हम लोग पहले power 4 करेंगे दोनों तरफ ताकि हम लोग काम क्या हो जाए यहां से प्रड़े यह चीज है यहां पर जब आप करेंगे तो d square y बटे में dx square का power कितना हो जाएगा 4 क्योंकि यहां पर 1 by 4 के रूप में यह है और यहां पर आपका क्या हो जाएगा y plus dy बटे में dx का whole square और जो यह चीज थी आपकी रूट के रूप में यहां पर जो 4 आपने लिखा हुआ था यह चीज आपकी remove हो गई क्योंकि आपने दुनों तरफ का power 4 ले लिए है तो जब आप देखिए आपको यह simple रूप में देखने को मिल रहा है अब यहां से आप बता सकते हैं अब देख रहे हैं कि highest derivative जो आपका है highest derivative कितना है highest derivative का मतलब उच्छतम जो our college है वो कितनी बार हुआ है? दो बार हुआ है यहां कितनी बार हुआ है? एक बार हुआ है तो उच्छतम our college को ही count करके हम लोग उसका order लिग देंगे तो इस equation में गर देखा जाए तो इसका order जो हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा ठीक है? अब हम लोग को बताना है कि आप डिगरी बता नहीं है तो डिगरी अगर देख रहे हैं इसका यहां पर तो यहां पर जो डिगरी होगा अदम इजली आप बता सकते हैं कितना है? यहां पर तो देखिए यहां पर दो है लेकिन यहां पर our college एक है तो highest derivative के बारे में बात हो जाएगा तक हाई एस सामिल किया गया है कुछ थोड़ा मैं अब special type के questions को इसमें सामिल कर रहा हूँ ध्यान दीजेगा बहुत ही important है जैसे मैं लिख रहा हूँ यहां पर देखिए d square y बते में d x square का whole square ठीक है यह तो सही है plus d y बते में d x power cube होगे आपका plus cos d y बते में d x हो जाए ठीक है और यहां पर आपका हो जाए plus 2 plus 2 equal to 0 अब इस questions में देखिए क्या है आपका जो दिया गया है इसमें हम लोग को क्या करना है इस questions में order of degree को find out करना है यहां आप देख रहे हैं d square y बते में d x square plus d y बते में d x का whole cube plus cos d y by d x plus 2 is equal to 0 है तो इसका हम लोग क्या करना है order and degree को बताना है तो dear students यहां पर आप देख रहे हैं कि अगर ऐसे questions आपको मिले जिसमें कि कभी भी अगर कोई special जो आपके function है जैसे trigonometric function हो गया inverse trigonometric function हो गया exponential form में की रूप में हो गया अगर इत्मिक की रूप में हो गया तो ऐसे जो यह functional group होते हैं तो increased derivative की रूप में अगर इन functions को लिखा जाएगा तो यहां पर क्या होता है हम लोग न तो उनका order and degree होता है उनको हम लोग decide नहीं कर पाते हैं या नहीं बताते हैं या वो undefined हो जाता है तो यहां पर देखे dy by dx जो है cost का derivative हो गया है तो cost dy by dx लिखा होगा है तो यहां पर क्या होगा न तो इसका derivative और न तो इसका order न तो इसका degree है कुछ भी define नहीं कर पाएंगे तो यहां पर हम लोग इसका सीधा सीधा लिख देंगे कि कोटी तथा घात परिभासित नहीं है कोटी तथा घात परिभासित नहीं है सीधा सीधा आपका इस questions का यह answer हो जाएगा तो ऐसे questions भी आपको मिलते है मैंने पहले ही आपको बताया कि ऐसे questions आपको मिलेंगे तो मैं देखी यहाँ पर आपको याद रखना पड़ेगा जैसे कोई भी डेरिविटी जैसे मिले आपको क्या टिग्नोमेट्रिक मिल गया ठीक है टिग्नोमेट्रिक मिल गया और उसके साथ ही साथ जैसे इनवर्स टिग्नोमेट्रिक मिल गया इनवर्स टिग्नोमेट्रिक मिल लॉग रिथ्मिक हो गया तो ऐसे अगर मिलते हैं आपको ऐसे फंक्शनल गुरूप अगर मिलते हैं तो उनका डेरिवेटिव गुरूप में अगर लिखा रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे कोटी तथा गार जो है परिवासित को नहीं कर पाएंगे जैसे मैं आपको अभी अपको खुदी क्लिएर हो जाएगा पाँनलों का प्रस्न देखें है Qa.데 में d j d d x क्या हो गया , ud साइन हो जाएगा साइन का मैं यहां पर डेरिवेटिव लिए दे रहा हूं डी वाई बाई डी एक्स इक्वल टू जीरो हो जाए अब देखिए इस क्वेस्ट में डीसाइड करें यहां पर देखिए जैसे डी वाई बाई डीस के साथ अगर कोई फंक्सनल गुरूप मिल गया कोई लगरित्मी गुरूप ऑस जो जाएगा नहीं कर पाएंगे ठीक है पर आप सिधा सिधा लीग परिभासित नहीं है ठीक है परिभासित नहीं है ठीक अब जैसे यहां पर देखें पांच questions हुए आपके और मैं अगले questions की और बढ़ता हूं देखिए कुछ और example देख लीजिए आप आपका ओट लीर होगा चट्वे questions की और बढ़ रहे हैं यहां पर अब आप यहां पर हम लोग को बताना है इसका order बताना है और इसका आपको डिगरी बताना है तो देख रहे हैं आप यहां पर हाइस derivative क्या है हाइस derivative मतलब किसका maximum बार ऑकले जुगा तो इसका order हो गया order क्या हो गया तो इसका पावर देखा जाए तो इसका पावर तो कुछ दिया नहीं है तो पावर इसका लेंगे आप तो एक ही मिलेगा आपको तो यहां पर जो इसके डिगरी हो जाएगी वह कितनी हो जाएगी वह वन हो जाएगे तो इसका order कितना हो गया और डिगरी कितनी हो गई वन हो गई यह question number आपका कितना हो गया 6 हो गया आईए बढ़ते हैं कुछ questions में 7 questions के तरफ देखिए जबी question बहुत important है और आपके बोर्ड इंग से पूछे में प्रशन है मैं वनी प्रशनों को आपके साथ discussion कर रहा हूं जो कि आपके exam के दिश्टी code से भी बहुत महत्तपूर ह आगे लिखते हैं हम लोग अगरे questions को x square ठीक है d square y बटे में dx square का power 3 plus y dy by dx power 4 plus y power 4 equal to 0 हो जाएगा तो अब देखें यहाँ पर क्या है मैं questions को मैं एक बार फिसे पढ़ रहा हूं आप ध्यान से सुनिएगा x square d square y बटे में dx square power 3 इसका whole की बजाएगा plus y dy by dx power 4 plus y power 4 equal to 0 अब इसका हमें order और डिगरी बताना है तो देखें आप देख रहे हैं इस questions में अगर अब highest derivative तुरंत आप पहुंच जाएगे पहले कि आपको जैसे ही order बत पूछा जाए या जैसे ही आपको कोटी पूछा जाए कि कोटी क्या होता है तो यहां पर कोटी का मतलब क्या हो गया highest derivative तो highest derivative देख रहे हैं यहां दो बार differentiate हो रहा है यहां power 4 और कोई भी root root में नहीं है और कोई भी functional group ऐसा कुछ नहीं है तो ऐसा कोई derivative उनके साथ लिखा नहीं गया है तो जाइस ही बात इसका आपको लिखना पड़ेगा इसली लिख सकते हैं इसका हम लोग तो यहां देख रहे हैं आपकी power जो highest derivative है वो दो बार हुआ है तो कोटी इसका आसानी से decide हो गया है दो देखे confusion कहा होती है confusion हम लोग को जाए तर मिलता है घात में जो हम लोग इसका degree लिखते हैं उसमें problem होती है यहां तीन और चार में हम लोग वो decide करते हैं degree को तो यहां power 4 लेकिन यह बेकार है लेकिन यहां power 3 है यह सही है क्योंकि यह दो बार derivative है और यह एक बार derivative है तो यहां पर यह decide करेगा 3 जो होगा इसका घात हो जाएगा जिसे हम लोग जरू करें और साथी साथ जो हम लोग का चैनल बना बना का उसे लोगों तक पहुंचाएं और जो इसकी थीम बनाए गई है अपकी बार बोर्ट परवार उसको सार्थ तक सीथी करें डियर श्रेंट्स मैं आपको दो क्योंस देता हूं आप लोग इसका बताएगा एंसर हमे इसका आपको क्या करना है और डिग्री दोनों बताना है क्वेस्टन नंबर 9 आप नोट कर लीजिए यह दोनों क्वेस्टन्स में आपको दे रहा हूं ताकि आपके 15 सदम अच्छेस हो जाएगी दिखिए जो यह क्वेस्टन से इसे भी लिख लीजिए डी स्क्वाइर टीटा बटे मैं डी टीटी स्क्वाइल मेंॉस 2 इसमें भी आपको क्या करना है और और डिग्री दे को बताना d3y बटे में dx3 पावर आपका हो जाएगा 3 ठीक है प्लस और यहां पर आपको लिख्या गया है d2y बटे में dx2 4 dy by dx plus y sinx equal to 0 देखें यहां पर sinx को देखें केंफ्यूज मत हुईएगा कि नहीं साइने को देख लिए तो कहा दिए कि नहीं इसका कोई आड़र डिगरी नहीं कर सकते हैं तो जो यह क्वेशन नमबर आठ है क्वेशन नमबर नौ है और क्वेशन नमबर दस है तो इन तीनों के आड़र और डिगरी का जो है मुझे इंतजार रहेगा आप इसका केमेड़ बाक्स में इसका इनसा जरूर दे और वीडियो थोड़ा सब यह आपको पसंदा रहे तो इस अफिए फ सब्सक्राइब कर लें और याद रखिएगा मेरे इस वीडियो को मेरी फिस की रूप में सेर बस करना है क्योंकि याद रखिएगा सेरिंग इस डबेस्ट वे आउप लर्निंग तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए अपने स्वास्त का ध्यान रखते वे अपने